हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में करेंगे PTET एग्ज़ाम के लिए हिंदी, GK और Rajasthan GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइस, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, काव्य शास्त्र में कौन सा समास है? तो काव्य शास्त्र में हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, तत्पुरुष समास। नेक्स्ट है, अध्ययन का संधि विच्छेद क्या होता है? तो अध्ययन का संधि विच्छेद होता है ऑप्शन ए, अधिधन आयन। अर्थशास्त्र शब्द जो है वो कौन सा शब्द है? तो अर्थशास्त्र जो है वो आपका संज्ञा है, नाउन। नेक्स्ट है, मन रे तन कागद का पुतला, लागे बूंद बिनसी जाए, छिन में गर्भ करें क्यों इतना। उपरोक्त पंक्तियों में किस रस का प्रयोग हुआ है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी, शांत रस का प्रयोग हुआ है। अगला है, मैं तो गिरधर के संग जाऊं, गिरधर मेरो सांचो, प्रीतम देखत रूप लुभाऊं। उपरोक्त पंक्तियों में किस रस का प्रयोग हुआ है? तो इन पंक्तियों में कौन सा रस प्रयोग हुआ है गाइस? यहाँ पर श्रृंगार रस का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट है, धोखा ना दो भैया मुझे, इस भांति आकर के यहाँ, मझधार में मुझको बहावत बहाकर तात जाते हो कहाँ, सीता गई तुम भी चले, मैं भी ना जीऊँगा यहाँ, सुग्रीव बोले साथ में, जब जाएंगे बानर वहाँ। उपरोक्त पंक्तियों में किस रस का प्रयोग हुआ है? तो इसमें देखिएगा इस ऑप्शन डी, भक्ति रस का प्रयोग हुआ है यहाँ पर। अगला है, बुंदेली हिंदी की किस उपभाषा समूह की बोली है? तो ये है ऑप्शन बी, पश्चिमी हिंदी। कुकुरमुत्ता किस कवि की कविता है? तो ये है निराला की, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। आचार्य भरत ने कितने रसों का उल्लेख किया है? तो ये किया है ऑप्शन ए, सात रसों का उल्लेख किया है, सात रस। अगला है, शांत श्चन बनाट्य रसा स्मृता कहकर नौबय रस की शांत प्रतिस्थापना किसने की? तो ये की उद्भट ने। अगला है, वाक्यम रसात्मकम काव्यम कथन जो है ये किसका है? तो ये है विश्वनाथ। श्रृंगार को रसराज की संज्ञा जो है वो किसने दी? तो ये दी है ऑप्शन ए, भोजराज ने। काव्य शास्त्र के अनुसार रसों की जो संख्या है वो सही संख्या कितनी है?
ऑप्शन बी नौ। अगला है गणों की सही संख्या कितनी है? तो गणों की सही संख्या कितनी हो जाएगी? ऑप्शन बी आठ। अगला है दोहा और सोरठा किस प्रकार के छंद हैं? तो ये हैं ऑप्शन सी अर्ध सममात्रिक। दोहा और रोला के संयोग से बनने वाला छंद कौन सा है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा कुंडलिया। हिंदी में छंद शास्त्र का सर्वाधिक विस्तृत विवेचन किस ग्रंथ में हुआ है? तो ऑप्शन ए भिखारी दास कृत छंदोर्णव पिंगल में। छप्पय के प्रथम चार चरण किस छंद के होते हैं? ऑप्शन बी हो जाएगा रोला के होते हैं। देखिए निर्देश दिया गया प्रश्न संख्या पचहत्तर से अठहत्तर के लिए। नीचे दिए गए प्रश्नों में काव्यांश काव्य पंक्ति दी गई है, उसमें प्रयुक्त अलंकार हेतु चार चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें एक सही है, आपको सही विकल्प चुनना है। तो क्वेश्चन क्या है? पिय निकट जाके नहीं घाम चांदनी ताही, पिय निकट जाके नहीं घाम चांदनी ताही, तो इसमें कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ए लाटानुप्रास, लाटानुप्रास। नव जीवन दो घनश्याम हमें, तो इसमें कौन सा अलंकार हो जाएगा? तो ऑप्शन बी श्लेष अलंकार। के की रब की नुपुर ध्वनि सुन जगती जगती की भूख प्यास, तो इसमें कौन सा होगा? ऑप्शन सी यमक अलंकार। रघुपति राघव राजा राम, इसमें आपका कौन सा अलंकार होगा? ऑप्शन डी हो जाएगा अनुप्रास अलंकार। अगला है शांत रस का स्थायी भाव क्या है? तो शांत रस का स्थायी भाव होता है ऑप्शन सी निर्वेद। चौपाई जो है वो किस प्रकार का छंद है? तो मात्रिक छंद। जो यश से मुक्त हो के लिए एक शब्द क्या होगा? तो यशस्वी। खाक में मिलना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो ऑप्शन बी बर्बाद होना। पीठ ठोकना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो ऑप्शन ए बढ़ावा देना।
अगला है, बुद्धि बल से बड़ी होती है, किस लोकप्रिय कहावत का अर्थ है? तो ये है आपका ऑप्शन सी, अक्ल बड़ी या भैंस। निम्न में से किस शब्द की वर्तनी जो है वो शुद्ध है? ऑप्शन है कौशल्या। कौशल्या को ऐसे लिखते ना कि वी, सी और डी की तरह। अगला है, विषाद शब्द का विपरीतार्थक शब्द जो है वो कौन सा है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी, हर्ष। विषाद का विलोम शब्द क्या होता है? हर्ष। निम्न में से किसकी मातृभाषा हिंदी नहीं थी? तो ऑप्शन बी हो जाएगा मोरारजी देसाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखियां हरि दर्शन की भूखी, कैसे रहें रूप रस रांची ए बतिया सुनी रूखी। उपरोक्त पंक्तियों में किस रस का प्रयोग हुआ है? तो ऑप्शन बी, वियोग श्रृंगार। मैला आंचल के रचनाकार कौन है? तो ऑप्शन सी, फणीश्वर नाथ रेणु। रस सिद्धांत का आदि प्रवर्तक कौन है? तो भरत मुनि। अगला है, कै बिरहिन कु मीचू दय कै आपा दिखराए, आठ पहर का दी झड़ा मो पै सहा ना जाए। उपरोक्त पंक्तियों में किस रस का प्रयोग हुआ है? तो वियोग श्रृंगार रस। अगला है, अतिरस बोले बचन कठोर, बेगी देखाऊं मूल नत आजू, उल्टऊं मही जह लग तब राजू। उपरोक्त पंक्तियों में किस रस का प्रयोग हुआ है? तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, रौद्र रस। पचपन खंबे लाल दीवारें किसकी कृति है? तो ऑप्शन बी, उषा प्रिय बंदा प्रियबदा प्रियंवदा। आधे अधूरे किस लेखक की कृति है? Option C, Mohan Rakesh. निर्देश दिया गया है प्रश्न संख्या पचपन से सौ के लिए शुद्ध वाक्य वाक्य का चयन करना है। तो पैंतालीस में कौन सा शुद्ध होगा? तो ऑप्शन बी, आप कहाँ जा रहे हैं, ये वाला शुद्ध हो जाएगा और बाकी के तीन जो हैं वो आपके गलत हो जाएंगे। इसमें आपको बताना है कौन सा शुद्ध होगा। थोड़ा टाइम लीजिए और आपको बताना है कमेंट करके। तो इसमें आपका शुद्ध वाक्य हो जाएगा ऑप्शन सी, ऐसी एकाध बात और सुनने में आती हैं, ये सही हो जाएगा। बाकी के तीन आपके क्या हो जाएंगे? गलत। इसमें कौन सा शुद्ध वाक्य है?
चार ऑप्शन है, इसमें आपको बताना है। तो इसमें आपका शुद्ध वाक्य हो जाएगा ऑप्शन डी, हमारा विचार तो यही है। बाकी के तीन आपके क्या हो जाएंगे? गलत। और इसमें बताना है कि कौन सा शुद्ध वाक्य है। चार ऑप्शन गाइस दिए हैं, थोड़ा समय लीजिए और इसका आंसर बताइए। तो इसका हो जाएगा यहाँ गाय का शुद्ध दूध मिलता है। बाकी के आपके तीन गलत हो जाएंगे। उनचास में आपका कौन सा सही होगा शुद्ध वाक्य? देखिए गाइस अट्ठावन में अड़तालीस में आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, यहाँ शुद्ध गाय का दूध मिलता है, ये सही होगा। और ऑप्शन ए, यहाँ गाय का शुद्ध दूध मिलता है, ये गलत। सी वाला भी गलत और डी वाला भी गलत। ऑप्शन बी आपका हो जाएगा। अब उनचास में आपका कौन सा शुद्ध होगा? तो गाइस देखिए थोड़ा सा दिमाग लगाइए, अड़तालीस में आपका ये वाला भी शुद्ध लग रहा है, लेकिन बी भी शुद्ध लग रहा है, लेकिन वैसे अगर देखा जाए तो आपका ए ही सही होगा। यहाँ गाय का शुद्ध दूध मिलता है और बी और सी आप डी और गलत हो जाएंगे। और उनचास में आपका कौन सा सही होगा? ऑप्शन बी, ये पुस्तकें छात्र को बांट दो, ये वाला वाक्य शुद्ध हो जाएगा, बाकी के तीन आपके गलत हो जाएंगे। और हिंदी का लास्ट है, इसमें आपको शुद्ध बताना है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी, सीता राम और सीता वन को गए, ये वाला वाक्य शुद्ध हो जाएगा। बाकी के तीन क्या हो जाएंगे आपके गलत। करेंगे सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन, जिसमें पहला क्वेश्चन है, मूलभूत अधिकारों की सूची में से किस संविधान संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटाया गया? तो ऑप्शन सी चौवालीसवां संशोधन। अधिकांश चोल मंदिर किस देवी देवता को समर्पित हैं? तो ऑप्शन बी शिव को। नेक्स्ट है, इंडियन नेशनल कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये हुआ था बम्बई में। गुप्त काल में किस धातु के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए? तो ऑप्शन ए सोना, इसका सिंबल होता है ए यू। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो कर वसूल करते थे उसे कहते क्या कहते थे? उसको कहते थे बलि। बुद्ध ने अपना पहला प्रवचन कहाँ दिया था?
तो ऑप्शन बी सारनाथ। वृद्ध गंगा नाम से प्रसिद्ध दक्षिण भारत की नदी कौन सी है? तो ये है ऑप्शन सी गोदावरी। सुएज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो ऑप्शन बी लाल सागर और भूमध्य सागर। भारत में चक्रीय योजना या रोलिंग प्लान की जो अवधि है वो कितनी, कहाँ से कब तक थी? तो ऑप्शन बी 1977 से 80 के बीच। किस मुगल बादशाह के समय सतनामियों ने विद्रोह किया? तो औरंगजेब। नादिर शाह ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया? तो सत्रह सौ उनतालीस में किया था, सत्रह सौ उनतालीस। बहादुर शाह था तो बहादुर शाह क्या था? ऑप्शन सी अंतिम मुगल शासक था। मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पहली गोली चलाई थी तो ऑप्शन ए बैरकपुर में। मानव शरीर में भोजन के पाचन के संदर्भ में लाइपेज का स्राव कहाँ होता है? तो आमाशय में। मनुष्य के रक्त का पीएच होता है तो सेवन पॉइंट फाइव। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन डी पाँच जून। भारत भारती किसके द्वारा लिखी गई है? तो मैथिली शरण गुप्त के द्वारा। भारत द्वारा जो प्रथम प्रायोगिक उपग्रह छोड़ा गया उसका नाम क्या है? तो आर्यभट्ट। भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है तो किससे करते हैं? रिएक्टर स्केल पर करते हैं। जापान की मुद्रा जो गाइस कौन सी है? तो जापान की मुद्रा है येन। कर्क रेखा कहाँ से होकर नहीं जाती? तो ये नहीं जाती ओडिशा से। अगला क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा के अस्थायी सभापति थे? तो option A doctor Sachchidanand Sinha. अस्पृश्यता का अंत संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा किया गया है? तो सत्तरवें। राष्ट्रपति को कौन शपथ दिलाता है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश। पंचायत स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व जो है वो कौन करता है? तो ऑप्शन ए ग्राम सेवक। योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे ऑप्शन बी जवाहरलाल नेहरू। अगला है बियर तथा बुल शब्दों का प्रयोग किस क्षेत्र में होता है? तो शेयर बाजार।
स्वच्छ आकाश में नीले रंग का कारण क्या होता है? तो प्रकाश का प्रकीर्णन। कंप्यूटर की भाषा में सीपीयू का अर्थ होता है तो ये होता है आपका option B central processing unit. निम्नलिखित में सबसे छोटा कण कौन सा होता है? तो ऑप्शन ए एटम, परमाणु। नेक्स्ट, रूपायन संस्थान जोधपुर का जो मुख्य कार्य है वो क्या है? तो ऑप्शन सी राजस्थानी कला का संकलन। युद्ध भूमि में जाते समय अपने पति द्वारा निशानी मांगने पर जिसने अपना शीश काटकर भेंट कर दिया वह थी, तो ऑप्शन डी हो जाएगा रानी हाडा। वह किला जिसमें एक जैसे नौ महल हैं, तो वो कौन सा है? तो नाहरगढ़ का किला। राजस्थान में कहाँ पर प्रसिद्ध मीनाकारी गहने बनाए जाते हैं? तो ऑप्शन ए जयपुर। निम्न में से किसका चित्रण कपड़े पर नहीं किया जाता है? तो पाने। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला था तो आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह। झाड़शाही सिक्के किस राज्य से संबंधित हैं? तो ऑप्शन बी जयपुर। चंपारण की संधि जो है वो किसके मध्य हुई? तो मालवा और गुजरात के सुल्तानों के बीच। मेवाड़ में रागमाला, रसिक प्रिया, गीत गोविंद जैसे विषयों पर लघु चित्र शैली किस शासक के काल में चरम सीमा पर पहुंची? तो ऑप्शन ऑप्शन बी हो जाएगा महाराणा अमर सिंह प्रथम, पंद्रह सौ सत्तानवे से सोलह सौ बीस। सुमेलित करना, एक में समाचार पत्र है, दूसरे में स्थान है और कोड के माध्यम से बताना है। तो ऑप्शन है, पहला है जय हिंद समाचार पत्र, ये हो जाएगा स्थान कोटा। फिर है तरुण राजस्थान, इसका हो जाएगा चौथे से ब्यावर। फिर है नवीन राजस्थान, इसका हो जाएगा अजमेर। फिर है राजस्थान केसरी, इसका हो जाएगा वर्धा। अगला है बिश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक गुरु जम्भेश्वर से संबंधित मुख्य स्थान है, तो ऑप्शन डी मुकाम। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता थे, तो ऑप्शन डी अत्रि कवि। राजस्थान में राजनीतिक चेतना को सर्वप्रथम जन्म देने वाले थे, तो ऑप्शन बी अर्जुन लाल सेठी। केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान स्थापित है, तो अभिका नगर। राजस्थान में वे दो जिले जिनमें कोई भी नदी नहीं है, तो बीकानेर एवं चुरू। सोम कमला अम्बा सिंचाई परियोजना जिस जिले में स्थित है वह कौन सी है? तो डूंगरपुर।
जिसका उपयोग मिट्टी की लवणता एवं क्षारीयता की समस्या का दीर्घकालीन हल है, वह है तो जिप्सम। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को थली कहा जाता था? तो चुरू सरदार शहर। निम्न में से कौन सा युग्म जो पशु मेले से संबंधित है सही है? तो ऑप्शन ए मल्लीनाथ का मेला लगता है तिलवाड़ा में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा युग्म सही है? तो सही वाला बताना है। तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी जाखम माही। राजस्थान में विस्तृत रूप से प्राप्य अज्वलित ईंधन खनिज है तो अभ्रक। निम्नलिखित में से प्रमुख विद्युत परियोजना है तो ऑप्शन ए चंबल परियोजना। सागवान रोपण हेतु सबसे उपयुक्त जिले कौन से हैं? तो ऑप्शन डी बांसवाड़ा एवं उदयपुर। निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान सरकार का उद्योग नहीं है? तो option D modern food industries limited. बाकी के तीन हैं जैसे कि Shri Ganganagar sugar mills limited, Rajasthan state chemical works Didwana, state woollen mills Bikaner, ये तीनों हैं। वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार जनसंख्या के दृष्टि से भारत में राजस्थान का क्रम क्या है? तो आठवां। राजस्थान में शक्कर उद्योग के केंद्रों का सही समुच्चय क्या है? तो ऑप्शन डी श्री गंगानगर, भोपाल सागर और केशोरायपाटन। राजस्थान जनजाति क्षेत्रीय विकास सहकारी संघ की स्थापना की गई तो सत्तर उन्नीस सौ छिहत्तर में। सहकारी साख समितियों का ढांचा है तो त्रिस्तरीय। राजस्थान उच्च न्यायालय की स्थापना कब एवं कहाँ की गई थी? तो ऑप्शन बी 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को जयपुर में। निम्न में से कौन सा कार्य राजस्थान शासन सचिवालय का नहीं है? तो ऑप्शन डी बाकी के तीन कार्य हैं जैसे कि नीतियों का निर्माण, नीतियों का क्रियान्वयन, अंतर विभागीय समायोजन। पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा राजस्थान में पंचायती राज का प्रारंभ कब किया गया? तो ऑप्शन बी 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। मानव मानवाधिकारों के संरक्षण हेतु मानवाधिकार अधिनियम संसद द्वारा कब पारित किया गया? तो ये वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में। जिला परिषद का अध्यक्ष जो है कौन होता है? तो जिला प्रमुख होता है। कैबिनेट का एजेंडा कौन तैयार करता है? तो मुख्य सचिव। दुग्ध उत्पादन हेतु गाय की प्रसिद्ध नस्लें हैं तो थार पारकर एवं राठी। किस जिले के नींबू प्रसिद्ध हैं?
तो धौलपुर। किस फसल को राजस्थान का सफ़ेद सोना कहते हैं? तो कपास। वह शहर जैसे जिसे प्रायः राजस्थान की स्वर्ण नगरी के नाम से पुकारा जाता है तो वो है जैसलमेर। राज्य पुष्प रोहिणा राजस्थान के किस भाग में सर्वाधिक पाया जाता है? तो पश्चिमी राजस्थान। राजस्थान में अगला है, राजस्थान में किस शहर को सन सिटी के नाम से जाना जाता है? तो जोधपुर। राजस्थान मरुस्थलीय भाग किस नाम से प्रसिद्ध है? तो जीव मरु प्रदेश। राजस्थान सरकार ने किनके किसके सहयोग से मरु भाग में मरु विकास कार्यक्रम आरंभ किए हैं? तो केंद्र सरकार के सहयोग से। राजस्थान के मरु विकास कार्यक्रम सत्रह उन्नीस सौ सतहत्तर से अठहत्तर में केंद्र सरकार द्वारा कितने प्रतिशत की सहायता दी जा रही है? तो हंड्रेड प्रतिशत। मरु विकास में किस किस तत्व का समावेश किया गया है? तो उपरोक्त सभी। भूमिगत जल का प्रबंधन के अनुरूप विदोहन, मिट्टी संरक्षण व चरागाहों का विकास, वृक्षारोपण को बढ़ावा। मरु विकास की दृष्टि से कौन सी योजना सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो इंदिरा गांधी नहर परियोजना। इंदिरा गांधी नहर परियोजना के अंतर्गत निम्नलिखित में से किस कार्य को सम्मिलित किया गया है? तो ये सभी पेयजल, वृक्षारोपण और सिंचाई। वर्तमान में मरु विकास कार्यक्रम तेरह मरुस्थलीय जिलों में कितने विकास खंडों में चलाया जा रहा है? तो पचासी विकास खंडों में। लाठी श्रृंखला किससे संबंधित है? तो ऑप्शन बी खनिज पट्टी से। राजस्थान के एक शहर में पीले पत्थर की खान है। इस पत्थर को भी इसी शहर के नाम से जाना जाता है। यह शहर कौन सा है? तो जैसलमेर। निम्नलिखित में से कौन सा अर्ध दुर्लभ दुर्लभ पत्थर राजस्थान में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो सुलेमानी पत्थर है। राजस्थान के किस क्षेत्र में तांबे की खान है? तो खेतड़ी। दिए गए खनिजों में किसके लिए राजस्थान को देश को देश में एकाधिकार प्राप्त है? तो सीसा जस्ता। राजस्थान में सोने की खोज का कार्य जिस जिले में प्रगति पर है वह है तो बांसवाड़ा। राजस्थान के किस जिले में तेल एवं प्राकृतिक गैस की संभावनाएं अच्छी हैं? तो जैसलमेर में। जिनके उत्पादन में राजस्थान भारत में राजस्थान प्रथम है वे हैं तो रॉक फास्फेट, टंगस्टन एवं जिप्सम। राजस्थान में देश का करीब नब्बे परसेंट एस्बेस्टॉस उत्पादित किया जाता है। यह किन जिलों में उत्पादित किया जाता है? तो उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा एवं अजमेर।
निम्नलिखित में कौन सा जोड़ा गलत है? तो आपको गलत वाला बताना है, ऑप्शन बी। बाकी के तीन सही हैं, जैसे कि संगमरमर पाया जाता है नागौर, मलबा बाण बाड़मेर, गग्गर जो है नाली। वह स्थान जिसका आणविक शक्ति उत्पादन में से संबंध है, तो इन सभी का कलपक्कम, कोटा और काकरापारा। प्राकृतिक गैस आधारित ऊर्जा परियोजना कहाँ पर अवस्थित है? तो रामगढ़ में। और आज का लास्ट है, बाड़मेर जिले में लिग्नाइट पर आधारित 1000 मेगावाट शक्ति परियोजना का प्रस्तावित स्थान है, तो कापोर्डी में। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.